जब मंडल कमीशन बीपी सिंह जी ने घोषणा किया तो भारतीय जनता पार्टी कमंडल लेके आ गई। जब पिछड़े दलित की बात गूंजने लगी, लोग अपने आरक्षण के लिए लड़ने लगे, तो ये संविदा ला के खड़ा कर दिए। प्रदेश और देश की संपत्ति, सरकारी संपत्ति ये बेचने लगे। अब ये संविदा पर ले आ रहे हैं और चार साल, हम तो कह रहे हैं मोदी जी चार साल हो ही गया, आठ साल हो ही गया, इस्तीफा दे दो, मुख्यमंत्री का तय कर दो, चार साल के बाद नहीं रहेगा, मिनिस्टर चार साल के बाद नहीं रहेगा, आईएएस आईपीएस चार साल के बाद नहीं रहेगा, सब संविदा पे कर दो, बंद करो पेंशन, चाहे मंत्री हो चाहे संतरी हो चाहे अधिकारी हो, सबका पेंशन बंद करो, जितने भी पेंशन है सब बंद कर दो। और नौजवानों को, जो आज का नौजवान वो जाएगा चार साल, मान लीजिए ट्रेनिंग दिया, साल भर गया वहां ड्यूटी पर, बंदूक लेके टान के खड़ा है, और तब तक उसके समय खत्म हो गया कि अब तुम्हारी छुट्टी हो गई, तो वो बंदूक फेंक के भागे, <laughs> वो बंदूक फेंक के भागेगा कि वहां लड़ेगा? अरे
ओम प्रकाश जी की उसके लिए क्या करेंगे? युवा इसमें बहुत रोष में है, देश जल, जल।
हम युवाओं से कहूंगा कि आप शांतिप्रिय ढंग से अपने हक के लिए लड़ो। ये जो कानून है ये युवाओं के साथ धोखा है, देश के साथ धोखा है, नौजवानों के साथ धोखा है, देश की सीमा के साथ जो सुरक्षा की बात है। हम फिर कह रहा हूं कि जब नौजवान मान लीजिए उसका चार साल के लिए आपने रख लिया और लड़ाई छिड़ गई, वहां सीमा पर गोली चला रहा है और तब तक उसका टाइम खत्म हो गया कि चार साल बीत गया, तो बंदूक फेंक के ना भाग जाएंगे साहब। तो ये भारतीय जनता पार्टी आरक्षण को खत्म करने के लिए, महंगाई से लोगों का ध्यान भटकाने के लिए ये एक एक ड्रामा लेके आते हैं और ड्रामा दिखाते हैं, फिर बैक हो जाते हैं। तो ये नौजवानों के साथ धोखा है, किसानों के, आम लोगों के साथ धोखा है, देश के साथ धोखा है। हम तो कह रहे हैं कि जितने मंत्रिमंडल में उनके लोग हैं, पहले वो लोग इस्तीफा दे दें चार साल, वो भी संविदा पे कर दें, हिम्मत है तो। इकहत्तर साल में रिटायर मोदी जी नहीं होंगे और नौजवान को जो है पच्चीस साल में रिटायर करेंगे।